जय श्रीमन नारायण गुरु जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम।
हाँ, खुश रहिए।
मेरा दो प्रश्न है गुरु जी।
बोलिए।
पहला प्रश्न, हमारे परिवार में गणेश पक्ष में कोई गुजर गया है तो क्या हम गणेश पक्ष में गणेश जी का मूर्ति बैठा सकते हैं?
कब गुजरे हैं?
गणेश पक्ष में।
अरे कितने साल पहले?
हाँ, बहुत साल हो गया गुरुजी।
हाँ तो गए तो गए, जाने दो उनको, अपना गणेश जी रखो।
तो गणेश जी बैठाए थे ना तीन बार, तो मूर्ति खंडित हो गया, तो अब फिर से बैठा सकते हैं कि नहीं?
हाँ तो मूर्ति खंडित क्यों हो जा रहा है?
परिवार वाले मतलब बोल रहे हैं बड़े बुजुर्ग कि वो खत्म हो गया, अगर उस तिथि में कोई पैदा होगा तभी गणेश बैठाना है।
ऐसा मान्यता लोग कहते हैं कि वो तिथि मान हो गई, जबकि ये बात शास्त्रोक्त नहीं है। कुछ लोग एकादशी बंद कर देते हैं सोच के कि हमारे फलाने खत्म हो गए, कोई अष्टमी बंद कर देता है ये कह के कि हमारे फलाने खत्म हो गए।
जी जी जी
भाई खत्म होने वाला तो होगा ही, लेकिन आप अच्छे काम क्यों छोड़ें, बुरे काम छोड़ें?
जी
गणेश जी रखें, सेवा करें, कोई दिक्कत नहीं है।
गुरुजी
हमारे परिवार में देखो तीन सौ पैंसठ ही तो दिन होते हैं, और आपके पीढ़ी में ऐसा कोई भी दिन ना होगा जिस दिन कभी ना कभी कोई ना कोई मरा ना हो।
जी जी
तो फिर सारे बंद कर दो, फिर तो सभी बंद हो जाएगा। लेकिन ये सारी परंपराएं गलत परंपराएं हैं। आप एकादशी के दिन कोई भले मर गया हो तो जिस दिन मृत्यु हुई उस दिन उत्सव ना मनाओ, लेकिन व्रत रखो, अगली एकादशी से उसको ठीक ठीक से करना।
जी गुरुजी, मेरा दूसरा प्रश्न ये है गुरुजी, जैसे किसी का स्वर्गवास हो गया तो उसकी फोटो को घर में रख सकते हैं या बड़े पोस्टर के तौर पे?
जी। फोटो जो जिनकी मृत्यु हो चुकी है, जैसे माता है, पिता है, दादा है, दादी है, इनकी फोटो एक एल्बम में संभाल के रख दो।
हम्म।
यदि रखनी है तो घर में दक्षिण दिशा की दीवार पर,
गुरुजी जैसे बड़े पोस्टर में रखनी है तो रख सकते हैं,
नहीं बड़े पोस्टर में भी रखो। बुजुर्गों की फोटो, मरे हुए की कोई भी तस्वीर हो तो दक्षिण की दीवार पर होना चाहिए।
बड़ा पोस्टर।
दक्षिण दिशा, बड़ी हो चाहे छोटी हो, पर दक्षिण दिशा की, क्योंकि पितरों का स्थान दक्षिण में होता है, तो दक्षिण की तरफ ही होना चाहिए।
जी जी जी
और कोशिश करो कि उनको एल्बम में रखो, संभाल के। दर्शन जब करना है माँ बाप का, स्वर्गीय दादा दादी का, तो कर लो। बाकी फोटो ऐसी जगह पर हो, भगवान का दर्शन रोज करो, आते जाते भगवान के चित्र पर दर्शन पर नजर हो, और दक्षिण की तरफ बुजुर्गों की।
गुरुजी मैं अभी वृंदा गुरुजी मैं अभी वृंदावन गई थी आपसे यही प्रश्न पूछने, लेकिन आपसे दर्शन नहीं, दर्शन हुआ, गुरु मंत्र भी लिया, लेकिन प्रश्न नहीं पूछ पाई थी।
कोई बात नहीं, आपने जय श्री नारायण, जय श्री
जय श्री नारायण गुरु जी, राधे राधे।
एक मिनट क्यों?
छोड़ो तो लाओ।
राधे राधे गुरुजी।
जी राधे राधे।
मेरा आपसे एक प्रश्न है।
हम्म,
शिवजी अपने सर पर चंद्रमा को क्यों ग्रहण करते हैं?
क्योंकि एक बार चंद्रमा नाराज हो गए,
यस,
एक बार चंद्रमा नाराज हो गए कि चले जाते हैं अब हम काम से छुट्टी लेकर।
नाराज हो गए।
तो भगवान ने कहा ठीक है जाओ। तब भगवान ने अपनी कृपा से दूसरे चंद्रमा को प्रकट किया, तो वो चंद्रमा समुद्र से समुद्र में समा गए जो नाराज होके गए। जब उन्होंने देखा कि काम कुछ रुका नहीं तो फिर वो चंद्रमा वापस आए। तो अब चंद्रमा बोले हे प्रभु क्षमा कर दो, हमसे अपराध हो गया। तब भगवान बोले कोई बात नहीं, भगवान राम को चंद्रवंश, भगवान राम को श्री रामचंद्र कहते हैं, कृष्ण को कृष्णचंद्र कहते हैं। तो शंकर जी भगवान राम के बहुत बड़े भक्त हैं। तो शंकर जी को लगा कि मेरे राम के नाम में चंद्र लगा है, इसलिए चंद्रमा आओ तो मेरे माथे पर बैठ जाओ, क्योंकि मेरे राम से तुम जुड़े हो।
Yes,
इसलिए शिवजी राम के से जुड़े होने के कारण चंद्रमा को शिवजी अपने मस्तक पर धारण करते हैं।
थैंक यू गुरुजी। राधे।
खुश रहिए, खुश रहिए। उस चंद्रमा को शिवजी ने धारण कर लिया।
राधे राधे गुरुजी।
जी,
आपके चरणों में कोटि कोटि नमन गुरुजी।
खुश रहिए।
गुरुजी आपका जो भागवत कथा है वो हमारे घर एक डेढ़ साल पहले से चल रहा है और यानी हमारे घर में बहुत समस्या था, लेकिन आपका भागवत सुनते सुनते हमारे घर में बहुत खुशहाली आई है और हमारे आसपास बहुत परिवर्तन हुआ है। और हमारे गांव में सुबह होते ही सबसे पहले आपका ही भजन चालू होता है। किसी के घर में आप देख लीजिएगा। तो
अच्छा, भजन ने का याद दिलाया तो मैं आपको याद दिला दूं, कल, कल मतलब 21 तारीख है क्या? कल मतलब 21 जनवरी को यहाँ पर सुंदर राम जी का एक सुंदर भजन आपको सुनाएंगे, लॉन्च होगा यहाँ कल। और परसों 22 तारीख को रामलला वहां बैठेंगे और यहाँ एक सुंदर भजन हम आपको नया लॉन्च होगा यहीं से। तो कल जो भजन होगा वो शूट भी यहीं पर हुआ है, गुड़ियारी वाले हनुमान जी के चरणों में। तो कल यहीं पर भजन आप सुनेंगे। कल भी एक नया भजन और परसों भी एक नया भजन आप सुनेंगे। राम जी पर है दोनों भजन।
गुरुजी एक, आ, मैं आपका चरण स्पर्श करना चाहता हूं और आपका आशीर्वाद चाहता हूं हमारे, अ, देश के लिए। और हमारा देश, अ, जल्द ही हिंदू राष्ट्र की ओर अग्रसर हो रहा है, इसमें आपका आशीर्वाद चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, हम सब चाहते हैं कि हमारा देश सनातनी पुनः रूप से स्थापित हो।
जय श्रीमन नारायण गुरु जी।
जय श्रीमन्नारायण।